नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल jardhari classes में। दोस्तों आज हम आपके लिए ला रखे हैं इस वीक के करंट अफेयर्स क्वेश्चन। दोस्तों वैसे हमारी जो ये करंट अफेयर्स सीरीज चलती है इसमें हम प्रत्येक संडे को आपके लिए करंट अफेयर्स की वीडियो लेके आते हैं, लेकिन किसी कारणवश इस बार संडे को अपलोड नहीं हो सकी, इसलिए आज हम यहाँ पे इसे आज अपलोड कर रहे हैं। लेकिन आगे की जो करंट अफेयर्स की वीडियो होगी, जो सीरीज चल, चलती है, वो प्रत्येक उसकी वीडियो आपको संडे को ही प्रोवाइड की जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन से राज्य में उत्पन्न समस्याओं के समाधान हेतु उत्तराखंड पुलिस ने किस मिशन की शुरुआत की है? तो हाल ही में यहाँ पे आप देख सकते हो कोविड नाइन्टीन से राज्य में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हुई है और उत्तराखंड पुलिस ने यहाँ पे एक मिशन लॉन्च किया है जिसका नाम है मिशन हौसला। डी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर है। इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा डिटेल जानकारी जान लेते हैं। कोविड नाइन्टीन वायरस के संकट को देखते हुए उत्तराखंड पुलिस ने मिशन हौसला लॉन्च किया है और इस मिशन के तहत कोविड नाइन्टीन से संक्रमित व्यक्तियों को ऑक्सीजन, बेड, प्लाज्मा, दवाई और राशन आदि दिलाने में मदद की जाएगी। तो उत्तराखंड पुलिस ने हाल ही में कौन सा मिशन लॉन्च किया है? मिशन हौसला नाम से मिशन एक लॉन्च किया है जिससे कोविड नाइन्टीन के जो समस्याएं उत्पन्न हो रही है उनको कंट्रोल किया जा सके, उसमें लोगों को मदद दी, दी जा सके। क्वेश्चन नंबर टू है दोस्तों, उत्तराखंड में उगाए जाने वाले बाजरा की पहली खेप किस देश में निर्यात की जाएगी? आपको पता है वो उत्तराखंड में बाजरा भी काफ़ी मात्रा में उगाया जा, जाता है। जैविक बाजरा का जो उत्पादन हो रहा है अब इसको निर्यात किया जाएगा विदेशों में। तो उत्तराखंड में उगाए जाने वाले बाजरा की जो पहली खेप निर्यात की जाएगी वो किस देश को निर्यात की जाएगी? डेनमार्क को यहाँ पे निर्यात की जाएगी। तो सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देख सकते हो देश में जैविक उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए देवभूमि में उगाए गए बाजरा की पहली खेप उत्तराखंड से डेनमार्क को निर्यात की जाएगी। तो पहली खेप जो बात बाजरा की विदेश में निर्यात की जाएगी वो किस देश को निर्यात की जा रही है? यहाँ पे उत्तराखंड से निर्यात की जा रही है डेनमार्क को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर टू का सी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे, निम्न में से किस धाम को स्मार्ट स्पिरिचुअल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? आपको पता है उत्तराखंड में चार धाम है यहाँ पे, और चार धामों में से बद्रीनाथ धाम को यहाँ पे स्मार्ट स्पिरिचुअल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर है। यहाँ पे आप देख सकते हो उत्तराखंड के चार धामों में से बद्रीनाथ धाम को स्मार्ट स्पिरिचुअल रूप से विकसित किया जाएगा, जिसके लिए सौ करोड़ रुपए का बजट खर्च होगा। बद्रीनाथ धाम जो कि उत्तराखंड के चमोली जनपद में अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और पुराणों में बद्रीनाथ धाम को क्या क्या कहा गया है? योग सिद्धा के नाम से जाना जाता है, मुक्ति प्रदा के नाम से जाना जाता है और बद्रिकाश्रम नाम से भी इसको जाना जाता है। बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण आठवीं सदी में कराया था आदि गुरु शंकराचार्य जी ने। और बद्रीनाथ मंदिर के तीन भाग है यहाँ पे, और उनके क्या क्या नाम है? गर्भगृह, मंडप और सिंहद्वार। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है कि बद्रीनाथ धाम के कितने भाग हैं, तो तीन भाग हैं, गर्भगृह, मंडप और सिंहद्वार। तो ये सारी चीज़ें आपको बद्रीनाथ धाम के बारे में पता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर चार है यहाँ पे, जीबी पंत राष्ट्रीय हिमालयी पर्यावरण संस्थान कोसी कटारमल अल्मोड़ा के निदेशक डॉक्टर आर एस रावल का निधन हो गया है। वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो यहाँ पे जो डॉक्टर आर एस रावल है इनका हाल ही में निधन हुआ है और वो थे एक पर्यावरणविद। तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पे टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी सीएमडी कौन बने हैं? तो यहाँ पे विजय गोपाल बन, बने हैं यहाँ पे टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और सीएमडी। टीएचडीसी की फुल फॉर्म क्या है? Tehri hydro development corporation India limited. और इसके नए अध्यक्ष और सीएमडी यानी प्रबंधन निदेशक कौन बने हैं? विजय गोयल। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का यहाँ पे ए ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे, विश्व थैलेसीमिया दिवस यानी वर्ल्ड थैलेसीमिया डे कब मनाया जाता है? तो आठ मई को प्रत्येक साल यहाँ पे विश्व थैलेसीमिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है। अब यहाँ पे एक थैलेसीमिया जो ये एक रोग है तो इसके बारे में जान लेते हैं। यह एक आनुवंशिक विकार है जिसके कारण एक रोगी के लाल रक्त कणों यानी आरबीसी में पर्याप्त हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता है। यह दिन थैलेसीमिया रोग की रोकथाम करने के उपायों, ट्रांसमिशन से बचने और बच्चों के स्वास्थ्य के लिए जरूरी टीकाकरण के महत्व के बारे में समाज और दुनिया भर के लोगों को जागरूक फैलाने के लिए मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है और इस साल भी ये आठ मई को ही मनाया गया। और विश्व थैलेसीमिया दिवस 2021 की थीम क्या है? तो addressing health inequalities across the global thalassemia community. तो ये थीम भी आपको जरूर नोट करनी है, कई बार दिवसों के बारे में उनकी थीम भी पूछी जाती है, लास्ट ईयर की थीम। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 यानी वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन 2021 कौन बने हैं? तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है मार्क सेल्बी। मार्क सेल्बी बने हैं विश्व स्नूकर चैंपियन 2021। तो डी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सात का यहाँ पे राइट आंसर है। स्नूकर में अंग्रेजी पेशेवर खिलाड़ी मार्क सेल्बी चौथी बार विश्व स्नूकर चैंपियन बने हैं। उन्होंने एक पेशेवर स्नूकर टूर्नामेंट में साथी दोस्त शॉन मर्फी को 18-15 से हराकर चैंपियनशिप का खिताब जीता, जिसका आयोजन 17 अप्रैल से 3 मई 2021 तक इंग्लैंड के शेफील्ड में क्रूसिबल थिएटर में हुआ था। तो इसके बारे में काफ़ी डिटेल जानकारी हमने आपको दे दी और जो इम्पोर्टेंट आपको वो ज़रूर नोट जरूर करना है।
क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। उड़ीसा सरकार ने गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना किसके लिए शुरू की है? तो हाल ही में उड़ीसा सरकार ने यहाँ पे गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है पत्रकारों के लिए। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है। अब इस योजना के बारे में आपको थोड़ा डिटेल जानकारी देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, उड़ीसा सरकार ने पत्रकारों के लिए गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना की घोषणा की है। ओडिशा ने पत्रकारों को सीमावर्ती कोविड योद्धा घोषित किया है। गोपबंधु संबंधी का स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक पत्रकार को दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान किया जाएगा और योजना के तहत ड्यूटी करते समय कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिवारों को पंद्रह लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। तो जो उड़ीसा सरकार द्वारा ये योजना लॉन्च की गई है गोबंधु संबंधी का स्वास्थ्य बीमा योजना, ये किसके लिए है? पत्रकारों के लिए है। क्वेश्चन नंबर नौ है यहाँ पे, नासा के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो जो नासा के नए अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं बिल नेल्सन। ए ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस है यहाँ पे, राजस्थान के मियों का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो राजस्थान में है मियों का बाड़ा रेलवे स्टेशन, इसका नाम बदलकर रख दिया गया है महेश नगर। सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है। राजस्थान के जोधपुर में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर कर दिया गया है। इससे पहले जो वहाँ पे एक गांव है मियाँ का बाड़ा गांव, तो उसको अगस्त 2018 में निवासियों की शिकायत के बाद गांव का नाम आधिकारिक तौर पर मियाँ का बाड़ा से बदलकर क्या रखा गया, महेश नगर कर दिया गया। तो गांव का नाम तो 2018 में ही चेंज हो गया था, लेकिन वहाँ पे जो रेलवे स्टेशन है उसका नाम अभी भी क्या था, मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन था, जिसका नाम अब बदलकर क्या रख रखा गया है, महेश नगर यहाँ पे कर दिया गया है। तो उसका पूरा नाम क्या हो गया है, मियाँ का बाड़ा जो रेलवे स्टेशन था उसका नाम हो गया है Mahesh Nagar railway station. Question number ग्यारह है यहाँ पे, विश्व के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर 25 बार चढ़ने वाली दुनिया के पहले पर्वतारोही कौन बने हैं? तो यहाँ पे जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, उसमें 25 बार चढ़ने वाली दुनिया के पहले पर्वतारोही बने हैं यहाँ पे रीता शेरपा। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर है। नेपाली पर्वतारोही कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट की चो, चोटी पर 25वीं बार चढ़ने में सफलता हासिल की है और इसके साथ ही इक्यावन वर्षीय रीता शेरपा विश्व के सबसे ऊंचे शिखर पर 25 बार चढ़ने वाली दुनिया की पहली पर्वतारोही बन गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये कई आ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो ये आपको ज़रूर नोट करना है। वैसे सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे आपको सिलेक्टिव लेके आते हैं जो कि आगामी आपकी जितने भी होने वाले एग्जाम है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी। तो इसलिए जो हमारी करंट अफेयर सीरीज चलती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज़रूर आपको प्रत्येक वीडियो देखनी है और नोट्स आपको प्रत्येक वीडियो के काम मिलेंगे, हमारे ऐप में मिल जाएंगे। प्ले स्टोर में आप सर्च कर सकते हो उत्तराखंड जीके और सबसे ऊपर आ जाएगा उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से ऐप, और वहाँ से आप इन करंट अफेयर्स को भी पढ़ सकते हो। और दोस्तों एक और बात, एक बार जब आप वीडियो पूरी देख लोगे आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। उसके बाद आपको ऐप में जाना है और इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है एक बार, जिससे आपको अच्छे से वो याद हो सके। क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पे, किस राज्य की सरकार ने जल स्रोतों को पुनर्जीवित करने के लिए पर्वत धारा योजना की शुरुआत की है? तो यहाँ पे जल स्रोतों को पुनर्जीवित करने के लिए पर्वत धारा योजना की शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने। सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हिमाचल प्रदेश की सरकार ने एक्विफर्स भूमिगत परत जिसमें पानी होता है को पुनर्जीवित पुनर्भरण करने और राज्य में पानी के प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण करने के लिए पर्वत धारा योजना शुरू की है। और इस योजना का मुख्य उद्देश्य है अधिकतम अवधि के लिए पानी को बरकरार रखते हुए जल स्तर को बढ़ावा देना। क्वेश्चन नंबर तेरह है यहाँ पे, वैज्ञानिकों ने हाल ही में यूरेनियम का सबसे हल्का रूप कौन सा बनाया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वैज्ञानिकों ने हाल ही में यहाँ पे यूरेनियम का सबसे हल्का रूप बनाया है यूरेनियम दो सौ चौदह। तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पे, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस यानी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है यहाँ पे तीन मई को। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है। इस दिवस का उद्देश्य प्रेस की आज़ादी के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाना है और प्रेस की आज़ादी और समाचारों को लोगों तक पहुंचाकर सशक्त हो रहे मीडिया कर्मियों का व्यापक विकास करना है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस दो हज़ार इक्कीस की जो थीम है, यानी जो इस वर्ष यानी हाल ही में मनाया गया है तीन मई को, तो उसकी थीम है यहाँ पे information as a public good. तो थीम आपको ज़रूर नोट करनी है, जैसे मैं आपको कई बार बता चुका हूँ और बताता रहता हूँ। और आज का अंतिम क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? तो जो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है आठ मई को मनाया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर है। और इसका जो उद्देश्य है, इस दिवस का उद्देश्य प्रवासी पक्षियों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके संरक्षण के लिए जरूरी अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के महत्व के बारे में देशों को जागरूक करना है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस दो हज़ार इक्कीस की थीम क्या है? Sing fly soar like a bird. तो थीम भी आपको ज़रूर नोट करनी है। तो कुल मिला के आठ मई को मनाया जाता है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में। तो दोस्तों ये टोटल पंद्रह क्वेश्चन थे जो कि आपके आगामी एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और आपको वीडियो कैसे लगी तो वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर अधिक से अधिक ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।